यूपी में नकल पर बड़ा नकेल है। यहाँ पर नकल कराते पकड़े जाने पर लगेगा NSA. सीएम योगी ने उच्च स्तरीय बैठक पर सख्त निर्देश दे दिए हैं। 16 फरवरी से 4 मार्च तक चलेंगी यूपी बोर्ड की परीक्षाएँ और नकल विहीन और पारदर्शी परीक्षाओं के लिए ये कड़े निर्देश दिए गए हैं। अट्ठावन लाख पचासी हजार से अधिक परीक्षार्थियों ने यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कराया है और ऐसे में नकल विहीन परीक्षा हो, इससे 4 मार्च तक चलेंगी यूपी बोर्ड की परीक्षाएँ और इसको लेकर सख्त निर्देश दिए गए हैं। यूपी बोर्ड परीक्षा में नकल माफियाओं पर नकेल कसने के लिए सीएम योगी आदित्यनाथ ने सख्त निर्देश दे दिए हैं। 16 फरवरी से 4 मार्च तक होने वाली यूपी बोर्ड परीक्षा अगर कोई यहां पर नकल माफिया नकल करवाता पकड़ा गया तो उस पर NSA के तहत कार्रवाई की जाएगी।
नकल माफियाओं पर नकेल कसने के लिए योगी सरकार ने कमर कस ली है। 16 फरवरी से 4 मार्च तक यूपी बोर्ड की परीक्षाएँ होंगी, जिसको लेकर अभी से मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने सख्त निर्देश दे दिए हैं कि जो भी नकल माफिया नकल कराता है इस बार पकड़ा जाएगा, उसके खिलाफ NSA की कार्रवाई होगी। Lucknow का माध्यमिक शिक्षा निदेशालय है जहां पर इस वक्त हम मौजूद हैं और राज्य स्तरीय कंट्रोल रूम यहां पर बनाया गया। आप देख सकते हैं अलग अलग मंडल के यहाँ पर जिसके नाम चस्पा है ऊपर, उस उस मंडल के नीचे जो भी कर्मचारी हैं वो यहाँ पर निगरानी करेंगे। सीसीटीवी कैमरे से जितने भी सेंटर्स हैं वो लैस रहेंगे। और सामने बड़ी स्क्रीन जो आप देख पा रहे हैं जिसमें अलग अलग विंडो है, ये अलग अलग जिलों की निगरानी जो है यहाँ से होगी, क्योंकि इसके पहले भी जिस तरीके से नकल माफिया लगातार पकड़े जाते थे, पिछले साल इंग्लिश का पेपर लीक हो गया था, एसटीएफ सक्रिय रहेगी और इन नकल माफियाओं पर नजर जरूर रहेगी। और इस बार अगर कोई नकल माफिया पकड़ा जाता है तो उसके खिलाफ NSA की कार्रवाई होगी, जो कि पहली बार इतिहास में ऐसा उत्तर प्रदेश में होने जा रहा है। ज्वाइंट डायरेक्टर हैं माध्यमिक के भगवती सिंह जी इस वक्त हमारे साथ हैं, उनसे जानेंगे कि क्या कुछ तैयारी है, क्योंकि सर कंट्रोल रूम में आप इस वक्त मौजूद हैं और काम अभी आपका और बढ़ने वाला है। 16 फरवरी से 4 मार्च तक लगातार निगरानी आपको करनी होगी, क्या तैयारी है सर, क्या टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रहे हैं इस बार आप?
इस बार हमने दो राज्य स्तर पर कंट्रोल रूम बनाए हैं। पचहत्तर जनपदों में कंट्रोल रूम बने हुए हैं। साथ ही प्रत्येक विद्यालय में एक कंट्रोल रूम बना हुआ है। इनकी स्त्री स्तरीय कंट्रोल रूम की वर्किंग ये है कि हमारे एक लाख तिरालीस हज़ार के करीब परीक्षा केंद्र हैं और उनको हमने तीन लाख सीसीटीवी कैमरों के साथ जो वॉइस रिकॉर्डर युक्त हैं उनको जोड़ रखा है। तो चाहे परिसर हो परीक्षा केंद्र का, चाहे परीक्षा कक्ष हो, चाहे स्ट्रांग रूम हो, सारी हमारी जो है कंट्रोल रूम की निगरानी में है। राज्य स्तरीय परीक्षा जो कंट्रोल रूम है उनसे हम ज़िले के कंट्रोल रूम को और परीक्षा केंद्रों को, परीक्षा कक्षों को हम एक यहाँ से देख सकते हैं और देखते हैं। साथ ही साथ जनपद जनपद स्तरीय जो कंट्रोल रूम है वहाँ से भी प्रत्येक परीक्षा के केंद्र और उसके कक्षों को देखा जाता है और जो केंद्र में लगा हुआ कंट्रोल रूम है वहाँ से भी वो हर कमरे की निगरानी करते हैं। तो
सर, स्ट्रांग रूम को लेकर अलग से निर्देश दिए गए हैं कि अलग से उसका कक्ष बनाया जाएगा, 24 घंटे पुलिसकर्मी वहां मौजूद रहेंगे, सीसीटीवी से निगरानी होगी, क्योंकि यहां पर जो लोग मौजूद हैं और पूरे प्रदेश की जिम्मेदारी आपके ऊपर है कि अलग अलग जिलों में कोई टीम आपकी इस तरीके से रहेगी जो 24 घंटे निगरानी कर सके।
हमने चार चीज़ें इस बार नई की हैं। एक तो जो परीक्षा केंद्र में प्रधानाचार्य के साथ स्ट्रांग रूम होता था उसे हमने अलग कर दिया है और परीक्षा में प्रधानाचार्य अलग बैठेंगे, स्ट्रांग रूम अलग रहेगा। स्ट्रांग रूम को तीन लोगों के सामने स्टैटिक मजिस्ट्रेट, एक बाह्य केंद्र व्यवस्थापक जो होते हैं और केंद्र व्यवस्थापक, इनकी निगरानी में खोला जाएगा। जब भी उसमें कोई भी व्यक्ति जाएगा तो उसका टाइम रिकॉर्ड किया जाएगा, तीनों लोग एक साथ उस पर हस्ताक्षर करेंगे, कितनी देर में गए, किस लिए गए, क्या कार्रवाई हुई, पहली चीज़ है। दूसरा जो हमने किया है, राज्य स्तर पर इस बार दो कंट्रोल रूम बनाए गए हैं, एक यहाँ पर है और एक साक्षरता भवन में है, वहाँ से भी हम देख रहे हैं, तो दुगनी मॉनिटरिंग कर रहे हैं गत वर्षों की अपेक्षा। तीसरा, हमने विद्यार्थियों के लिए और जो भी परीक्षा से जुड़े हुए कक्ष निरीक्षक और केंद्र व्यवस्थापक हैं उनके लिए हमने निर्देशिका बनाई है और वीडियोज़ बनाए ताकि उसको देखकर वो अपने काम को उचित तरीके से कर सकें।
और चलिए आगे बढ़ते हैं। सीएम योगी ने मोहसिन रजा के पत्र का संज्ञान ले लिया है। सीएम ने अल्पसंख्यक कल्याण।